हमारी माननीय मंत्री स्मिती रानी जी ने कहा कि जब भूखा बच्चा चीक चीक कर भूख से ब्याकुल हो रहा होता है तो सरकार क्यों नहीं सुनती है जब किसान आप मत्या कर रहा होता है तो आपके कान में आप रूई डाल के सो जाते हो आई विश इसमिती जी आए और हम लोगे साथ अगर आप चीक चीक के उस बच्चे की पुकार और दर्थ को समझ रही थी तो आईए ने आज आज गया सिलिंडर 10,054 रुपय हो गया है आज आप हमारे साथ चीक चीक कर गरीबों की बात करिए अज गरीब के पेट में लात मार जा रही है आपकी नीदी ने जो नोट बंदी से 2016 से जो गलतियां पर गलतियां पर गलतियां की कभी भी उसका आप जिकर नहीं करना है जितने अर्थ शास्त्री थे उन सब ने कहा था जब हमारे देश की आर्थिक स्थिति बिलकुल स्टेबल थी उस वक्त नोट बंदी नह रहे हैं मैं 2013 का बहाय हाँ मोहन सिंख्ण जी महंगाई का मह नहीं बोलते हैं प्लीज अ महठाइब मेहंगाई के लिए क्या रहे हैं मरो तो मरो आपका नसीब मुझे फिर याद आ रहा है कोविट का वक्त जब करोड़ों लोग सडकों में चल रहे थे हजार हजार किलो मेटर चल के जा रहे थे तो मुझे लगता है मोदी साब यही कह रहे थे क्योंकि उस वक्त घरीब को पैसा धेना था तो आपने क्या बोला सारे घरीब घर से बाहर निकलो और ठाली बजाने का काम करो ठालिया पजाने से आपके पीट में भोजन मिल जाएगा , फिर हमारी मौनीय मंत्री स्मिती रानी जी ने कहा कि जब भूखा बच्चा चीक चीक कर भूख से व्याकुल हो रहा होता है तो सरकार क्यों नहीं सुनती है जब किसान आप मत्या कर रहा होता है तो आपके कान में आप रूई डाल के सो जाते हो आई विश किसमिती जी आईए और हम लोगे साथ अगर आप चीक चीक के उस बच्चे की पुकार और दर्थ को समझ रही थी तो आईए ने आज आज गया सिलिंडर 10,054 रुपए हो गया है आज आप हमारे साथ चीक चीक कर गरीबों की बात करिए अपने घर की रंजिश्मत न सवाज़े करना चाहिए सवरगे सुष्मा जी की स्पीश को याद करना चाहिए जिनों ने कहा था कि ये सवेदन हीन सरकार है ये बिलकुल भी गरीबों के बारे में सोचने वाली सरकार नहीं है ये विश्वास घाती सरकार है आज मुझे क्याना पढ़ रहा है कि अगर इसको सुनती हूं जो उन्होंने कहा था कि गर में चुला नहीं चलता है बच्चे भूग सरोरो कर सोते हैं और मा आंख में आशू लेकर चुप हो जाती है जब आशू की बात पीयम सापके मूह से सुनते हैं तो हमें डर लग जाता है क्योंकि उन्होंने पहले मिडिल क्रास से माहिलाओं के आसु निकलते हैं मेरे भी निकलते हैं सबसीडी छोड़ दो माहिलाओं ने छोड़ दी कहा गरीबों को सबसीडी देंगे माहिलाओं पसीज गई हम सब आपने सबसीडी छोड़ दी आज हर्श क्या हुआ आज आपने सोला सो रुपए का एक जुन जुना पकड़ा कर साथ करोड लगभग लोगों को आपने चुला और गैस दिया आपको मालूम था कि गरीब आपके जहासे में फसेगा एक चुना दो चुना आपने उजुला लेकिन वो रेवडी में फर्क इतना था गरीबों के लिए नहीं थी गैस अजिंसिस के लिए थी आप सोला सुर्पए गरीबों से ले रहे थे बाकी का पैसा सरकार दे रही थी किसका दे रही थी टैक्स पही का दे रही थी उसके बाद क्या हुआ आज आकड़ा इतना वक्त नहीं है लगबख साथ करोड घर जिसमें सारे चार करोड वो लोग है जो उज्वला के तहते हैं एक साल में एक भी गैस रिफिल नहीं करा रहे हैं सारे तीन करोड के लगबख वैसे लोग है जो साल में एक रिफिल करा रहे है यह किसको दिया था जुरुजना यह किसकी रेव उस वक्त भी उस वक्त भी आपके टाइम पर 900 रुपए गैस सिलिंडर था मानते हैं 900 रुपए था लेकिन हम अपनी रेवनिया गरीबों में दे रहे थे दिल्कुल 400 रुपए कम में गैस सिलिंडर दे रहे थे हम गरीबों की मदद कर रहे थे हम NPA की और करोड़ बतियों की साफ नहीं कर रहे थे हम गरीबों को दे रहे थे आप सिक खास रख्षा खास रख्षा की बात कर रहे हैं एक तरफ मोधिस आप कहते हैं कि रेवडी बाटना बहुत खदरनाक है मैं प्रदान मंत्री सहाब सभाबती जी के मादर्म से बोलूंगी उजुला की रेवडी हो चा दिलाना चाहती हूं आपको जियो आप एक तरफ कह रहे हैं कि रेवडी नहीं खिलानी चाहिए आपने क्या किया पूरे देश को जियो का रेवडी खिलाई पहले बोला मुफ्त में दे रहे हैं मुफ्त में दे रहे हैं मुफ्त में दे रहे हैं जब आपको हादा डल गई उ एक चोटी सी फैक्टि चिलाने वाला व्यक्ति है उन्होंने सुबह बोला कि जी एस्टी जी निर्मिला जी का कल में बाशन सुन रही थी कि उन्होंने बोला कि लगबग एक लाग पैतालिस लाग करोर जी एस्टी सम्थिंग मेरे आखडे गलत हो सकते हैं कि इस बार भी हमने जी एस्टी से पाया मैं मंतिय साब से पुछना चाहूंगी आप जी एस्टी तो पा रहे हैं जो लोग काम कर रहे हैं फैक्ट्रिया चिला रहे हैं विदिन मंत उनको ब्यास बैंक का ब्यास भी देना पड़ता है जी एस्टी भी गौर्मिन को देना पड़ता है पंदा दिन से बना कि क्या सरकार पूरत देश को उसी इंपूर्ट से चला रही है क्या तीसरी बात करिए करिए तीसरी बात मैं एक बच्चे से मिली 16-17 साल के बच्चे से आप GST लगा रहा है 5% आप GST लगा रहा है 12-18% दोनों आप GST में आम आदमी मरता है किसी ने बोला कि 5% GST से किसको फर्क पड़ेगा पड़ता है जो व्यक्ति व्रिधा पेंशन 500 रुपए के लिए आठ घंटे लाइनों में खड़ा होता है पूरा महीना चलाता है अगर उसको 5% GST लगता है तो फर्क पड़ता है आप कहते हैं कि नहीं खुले जो गरीब है वो खुलेगा खाता है उसको फर्क नहीं पड़ेगा मैं आप से पूछती हूँ कि क्या आप चाते हैं जिंदगी मार वो गरीब ठेले में मक्खी लगता हुआ खाना ही खाता रहे क्या उसका हथ नहीं है कि वो पैकिंग खाने को खाए क्या उसका नहीं है कि वो स्वास खाना खाए दूसरी तरफ आप ये बताइए टेटरा पैक में जो 10 से 12 रुपे की लसी चार्ज दूद दही हम सब बच्चे स्कूल से आते हैं तो जाके किसी भी कि MDMC के MDC के उससे चार्ज लेते हैं तो क्या उसमें आप 12 से 18 पर्सन जो लगा रहे हैं वो क्या गरीब अमीर खाता है किया किसी करोड़ पती का बच्चा वो टेटरा वाली लसी पीता है जिसके लिए आप क्या रहे हैं कि 12 से 18 करनी है मुझे एक बच्चा बोल रहा था कि मैडम आप लोग सदन में बोलते हैं नहीं है रंजता जी ने आपने ज्यारा समय दिया थैंक यू प्लीज दैने वाद प्लीज एक मिनट सर दो मिनट दो मिनट रिच्टर फाउजिया कान दो मिनट एकस्टा दिया मैंने आपको आपने आप पुलिटिकल सवाल उच्छे में बढ़े किया करो सर कंक्लूड करें उसने बोला कि आप बताते क्यों नहीं है स्कूटी से जाए तो तेल महंगा एक टैट्रा का 10 रुपे का जूस पिए तो वो महंगा इस्कूल में जाए तो पैंसिल रबर इरेजर कटर महंगा तो आदमी जाए तो कहां जाए एक तरफ आप लोट कोविड म हैं 23 करोड को गरिभी निखाबे ले कि आ गए 98 परसंट लोग कि सारी आमदनी घड़ गई मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूं बार बार लोग कह रहे थे कि रुपया गिर रहा है देश की अबरू जारी अबरू जारी है मनमोहन सिंग्जी ने अपने पूछा था और मनम 59 से 69 हुआ और विदिन 4 मन्त में 12 59 में लेकर आगे थे क्या आप लेकर आएंगे मैं आपसे आग्रे करती हूं कि प्लीज जाहां पर कांग्रेस इस देशी आर्ट कि पिती को छोड के गई थी